देखो भाई, आज हम लोग बात करेंगे ना Ncert 2.1 के बारे में। एक्सरसाइज एक एक क्वेश्चन मैं करवा दूंगा, इसके अलावा आपको कुछ करना ही नहीं है। <clears throat> इसका कंसेप्ट का वीडियो मैंने ऑलरेडी पहले पढ़ा रखा है, अगर नहीं देखे हो ना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, पार्ट 1 मिल जाए, कंसेप्ट वाला वीडियो मिल जाएगा। कंसेप्ट वीडियो देखकर ये चैप्टर बना लेना, सारा बन जाएगा। <clears throat> वैसे फिलहाल मैं अभी क्या करता हूँ ना, इस चैप्टर का एक एक क्वेश्चन आपको करवा देता हूँ। देखो यहाँ पे लिखा भी गया है inverse trigonometry function NCERT exercise 2.1। देख लो भाई, फिर कभी भी किसी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, एक वीडियो में मैं आपका सारा चीज क्लियर कर दूंगा, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं। चलिए सबसे पहले यहाँ बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा गया, यहाँ तक तो क्लियर हो गया, Ncert चैप्टर 2.1 है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे आइए, देखिए पहला आपसे कहना क्या चाह रहा है, प्रिंसिपल वैल्यू निकालने बोल रहा है, find the principal value, find the principal value निकालने बोल रहा है। प्रिंसिपल वैल्यू होता क्या है वो अभी इस बात में पता चल जाएगा। चलिए इसका प्रिंसिपल वैल्यू बताना है। देखिए प्रिंसिपल वैल्यू इसी का निकालना है जी। तो मैंने पिछले कंसेप्ट में एक बात बताया था कि जब sine inverse when sine inverse minus x रहे तो फार्मूला हो जाता है माइनस साइन इनवर्स एक्स, यही कंसेप्ट होता है। तो मैं इस फार्मूला का इस्तेमाल करता हूं। देखो माइनस है, यहाँ माइनस वाला फार्मूला लगा है, तो फार्मूला कहता है माइनस साइन इनवर्स, माइनस के बाद एक्स रहता तो एक्स लिखता है, मेरे पास माइनस के बाद 1/2 है तो 1/2 लिखता, कोई सा समस्या है ही नहीं। अब ये वाला क्वेश्चन बहुत ही खूबसूरत सा है, माइनस का माइनस हो गया, इसको बनाना कितना आसान है। ये पूछ रहा ना साइन में, उलट के पूछ रहा है कि साइन में किसका वैल्यू 1/2 होता है। तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि साइन 30 डिग्री का वैल्यू 1/2 होता है, यही इधर चला जाएगा, ये साइन है, ये इधर चला जाएगा तो हो जाएगा साइन इनवर्स 1/2, और इधर बचेगा क्या 30 डिग्री, इधर बचेगा 30 डिग्री। अब साइन इनवर्स 1/2 को तुमको क्या लिखना है 30, यानी साइन 30 का वैल्यू 1/2 होता है। तो मैं यहाँ 30 डिग्री नहीं लिखूंगा, डिग्री में काम नहीं चलता, +2 में रेडियन में लिखना पड़ता है। तो मैंने कंसेप्ट वीडियो में बहुत अच्छे से बता चुके हैं कि 30 डिग्री को रेडियन में हम लोग π/6 लिखते हैं। 30 डिग्री को अगर लिखना होगा रेडियन में तो π/6 लिखते हैं, यानी यहाँ जो इसका फाइनल आंसर आएगा वो आएगा π/6, π/6 आएगा इसका आंसर। एकदम आराम से समझ गए होंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है यहाँ तक।
अब बात करते हैं आगे, बहुत ही खूबसूरत सा सवालों के साथ अगला क्वेश्चन चलते हैं। आराम आराम से समझिए, पूरी कहानी समझ में आ जाएगा। चलिए फिलहाल मेरे से ये पूछा है कि कॉस, दूसरा number question, cos inverse √3/2। मेरे भाई यहाँ तो माइनस नहीं है, यहाँ तो माइनस नहीं है, तो सिंपल सा फंडा होगा ना, ये पूछना चाहेगा, जब माइनस नहीं है तो फार्मूला नहीं लगेगा, वो माइनस वाला कंसेप्ट वीडियो में बहुत तरीके से पढ़ाया हूँ, वहां जाके देख लेना टाइप बाय टाइप कि जब एंगल पॉजिटिव हो, जब एंगल निगेटिव हो तो क्या करना है। तो सिंपल ये पूछना चाहता है कॉस में किसका वैल्यू √3/2 होता है। तो मैं बचपन से ही जानता हूं कि कॉस 30 का वैल्यू √3/2 होता है, लेकिन ऐसे तो पूछा नहीं है। तो इसका ये हो जाएगा, इधर कॉस है तो इधर चला जाएगा तो हो जाएगा कॉस इनवर्स √3/2, और इधर बचेगा क्या 30, और मैं 30 डिग्री को लिखता हूं π/6 radian में, और ये हो गया कॉस इनवर्स √3/ और इसी का तो वैल्यू पूछा था, इसी का तो वैल्यू पूछा था कि कॉस इनवर्स √3/2 का क्या होता है, तो डायरेक्ट आंसर लिखेंगे π/6। अब तुम कहोगे गुरुजी क्या मैं हमेशा ऐसा करूंगा? नहीं ब्रदर, हमेशा ऐसे नहीं करना, इतना टाइम थोड़ी ना देना है, यूं चुटकियों का सवाल है। तो आप बस ऐसे पूछना कि कॉस में किसका वैल्यू √3/2 होता है, तो बोलोगे सर 30 डिग्री का, और 30 डिग्री को क्या लिखते हैं हम π/6, तो डायरेक्ट π/6 लिखेंगे। इतना लिखने का ताम झाम करने का कोई जरूरत नहीं है, ये सिर्फ समझाने के लिए बताया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया है, पूरा आसान आसान क्वेश्चन है, तीसरा नंबर क्वेश्चन है। बस ये पूछा गया ना कि कॉसेक में किसका वैल्यू 2 होता है, कॉसेक में किसका वैल्यू 2 होता है, तो तुम कह सकते हो सर 30 का वैल्यू, कॉसेक में किसका वैल्यू 2 होता है 30 का, और 30 डिग्री को मैं लिखता हूं π/6, सो फाइनली आंसर आपका हो गया π/6। कुछ दिमागे नहीं लगाना है, कुछ लिखना उखना नहीं है, ताम झाम करने, बहुत इंपॉर्टेंट है ऑब्जेक्टिव को लेकर, बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट यहाँ की बात करते हैं, ये अच्छा है। देखिए एंगल आ गया आपको निगेटिव में, एंगल किस चीज में आ गया निगेटिव। अब मेरे ब्रदर ये जब निगेटिव में आ गया है ना, तो भाई मैंने कंसेप्ट वीडियो में पढ़ाया है कि जब angle negative tan inverse minus x, जब एंगल निगेटिव हो ना तो इसका फार्मूला हो जाता है, इसका फार्मूला हो जाता है माइनस tan inverse x. जब एंगल निगेटिव हो तो एंगल देखो यहाँ पे निगेटिव था, तो फार्मूला क्या हो जाएगा माइनस tan inverse. देखिए माइनस के बाद x रहता था तो x आता था, मेरे पास भी यहाँ क्या है √3 है, तो क्या लिखा जाएगा √3।
अब तुम बचपने से जानते हो कि माइनस का माइनस, ये पूछना चाह रहा है टेन में किसका वैल्यू √3 होता है। तो बहुत बार बताए हैं कि टेन 60 डिग्री का वैल्यू √3 होता है। तो डायरेक्ट इसको 60 डिग्री के वैल्यू चिपका दो, 60 बोले तो पाई बाई 3 होता है, यानी 60 डिग्री को हम पाई के रूप में या तो रेडियन के रूप में पाई बाई 3 होते हैं। तो डायरेक्ट इसको देख लेंगे कि टेन में किसका वैल्यू √3 होता है, तो कहेगा गुरुजी 60 का, और 60 को हम लोग क्या लिखते हैं, पाई बाई 3। बहुत ही आसान सा प्रश्न था। सेम ये क्वेश्चन आया माइनस वाला, बहुत तरीके से हम याद करा दिए आपको, ये सब कुछ देखने का जरूरत नहीं है, कंसेप्ट वीडियो देखो काम खत्म करो। गुरुजी इतनी आसान होती है मैथ क्या? भाई हाँ इतनी आसान होती है, एक एक क्वेश्चन बन जाएगा। आप मेरे भाई हो, आपको जितना हल्का हो सके उतना हल्का करने का कोशिश करेंगे। चलिए कहो कि गुरुजी अच्छा ये तो माइनस है, हाँ बोले हाँ भाई माइनस है, तो माइनस वाले का फॉर्मूला क्या होता है ये भी तो बता दो गुरुजी, माइनस वाले का फॉर्मूला क्या होता है। तो बताता है ना तेरा भाई कि जब कॉस इनवर्स माइनस एक्स रहता है ना तो होता pi minus cos inverse x, यही फार्मूला होता है, pi minus cos inverse x, यही होता है। ये तरीका फार्मूला याद कराने का, इतना मजेदार तरीके से फार्मूला याद कराने का टिप्स बताया हूं ना कि कभी तुमको याद करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक पड़ा रहेगा, जाके देख लेना। हो सके तो अपने दोस्तों को भी भेज देना कि भाई देखो कितने मजे से याद कराया गया है। तो हम लोग यहाँ बात करते हैं, यहाँ फार्मूला कहता है कि जब कॉस माइनस में रहेगा तो पहले आप लिखिए पाई, मैं लिख दिया पाई, माइनस माइनस का माइनस, कॉस इनवर्स यानी हो गया कॉस इनवर्स। देखो x रहता है तो x आता है, मेरे पास माइनस के बाद 1/2 है तो 1/2 आएगा। और इसको बनाना तुम इतनी खूबसूरती से जानते हो ना कि हम क्या दुनिया का बच्चा बच्चा बोल सकता है कि कॉस में किसका वैल्यू 1/2 होता है। तो मैं तुमको बता दूं कि कॉस 60 डिग्री का वैल्यू 1/2 होता है। और बताए तो कि 60 डिग्री को क्या लिखना है, उलट के पूछा, यानी 60 बराबर इधर कॉस है तो इधर हो जाएगा कॉस इनवर्स 1/2। और 60 को हम लोग लिखते हैं पाई बाई 3, पाई बाई 3 लिखते हैं, और ये क्या हो गया cos inverse cos inverse cos inverse 1/2। तो इतना तामझाम मत करना, डायरेक्ट देखो कि कॉस में केकर वैल्यू 1/2 होता है, हम जानते हैं 60 का, और 60 को तुम लिख दो कि क्या होता है पाई बाई 3। मन करे तो यहाँ एलसीएम भी ले लो, और अगर मेरे स्टूडेंट रह चुके हो तो मैंने इसका तरीका क्या बताया है कि ऐसे क्रॉस गुना करो, 3 और 3 में से 1 गया 2 पाई बाई 3, और ये तुम्हारा क्या हो गया फाइनल आंसर हो गया। कोई दिक्कत ही नहीं था, बहुत सलीके से बताया गया। आगे की बात करते हैं, बहुत खूबसूरत सा सवालों के साथ। ये क्वेश्चन आप लोग पहले ही हम करा चुके हैं।
आपका काम रहा कि ये क्वेश्चन को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चिपका दीजिए कि हाँ गुरुजी इसका आंसर ये आएगा। क्यों भाई? क्योंकि tan minus वाला मैंने पहले ही पढ़ा चुका है कि tan minus में रहता तो क्या होता। देखो tan minus में रहता तो क्या होता, सेम यही फार्मूला लगेगा। आप बस ये फार्मूला लगा के हमको आंसर चिपका देना, आंसर चिपका देना। नहीं बनेगा तो बोल देना, इसको बता देंगे, नहीं कहा बनेगा जी। अब ये वाला बहुत खूबसूरत सा सवाल है, क्या खूबसूरत सा सवाल है जी, बेवकूफ जैसा सवाल है। मतलब क्या एनसीईआरटी भी कभी कभी मजाक करता है। सेक में किसका वैल्यू √3/2 होता है? तो मैं आपको बता दूं कि सेक 30 का वैल्यू होता है 2/√3, सेक 30 का वैल्यू। तो डायरेक्ट ऐसे ही कर लेंगे ना, सेक में किसका वैल्यू होता है 30 का, और 30 डिग्री को हम लोग क्या लिखते हैं π/6। ज्यादा दिमाग लगाने का कोई जरूरत ही नहीं था, बहुत तरीके से याद हो गया था। चलिए ये भी बहुत आसान सा सवाल है, 8 नंबर कि कॉट में किसका वैल्यू, कॉट में किसका वैल्यू √3 होता है? तो तुम कहोगे गुरुजी हम जानते ना है सर, कॉट 30 का वैल्यू होता है √3। तो हम बोले अच्छा 30 का, तो 30 को क्या लिखते हैं रेडियन के रूप में, π/6 लिखते हैं, π/6 लिखते हैं। ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। मतलब बेतुका सा सवाल है, कोई दिमाग ही नहीं लगाना है, सही यार क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखते हैं, आगे ये देखते हैं 9 नंबर, 9वीं नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बहुत खूबसूरत सा सवाल है। अच्छा ये भी पहले भी बता चुका हूं कि जब कॉस माइनस में रहता है तो इसकी मैंने एक फार्मूला अभी आपको बताया कि जब कॉस माइनस में रहता है ना, कॉस इनवर्स माइनस एक्स रहता है, तो इसका हम बताए कि pi minus cos inverse x होता है। सेम इसी फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे कि पाई माइनस कॉस इनवर्स, देखिए माइनस के बाद एक्स रहता तो एक्स आता है, मेरे पास माइनस के बाद 1/√2 है तो क्या हो गया 1/√। और यहां से बनाना तो बहुत तरीके से जानते हो, माइनस कॉस में किसका वैल्यू 1/2 होता है, 1/√2 होता है। तो मैं बता दूं कि कॉस 45 का वैल्यू 1/√2 होता है। तो डायरेक्ट आप चले आओ ना कि कॉस 45 का वैल्यू √2 होता है, तो बस ये डिग्री लिखना 45 को, 45 को हम लोग रेडियन के रूप में क्या लिखते हैं π/4। 45 degree को पाई या रेडियन के रूप में हम लोग पाई बाई क्या लिखते हैं 4 लिखते हैं। ये मैंने लिख दिया π/4। बस मेरा बच्चे हो तो ऐसे कर सकते हो, 4 में से 1 गया 3 पाई बटा 4, ये आपका क्या हो गया आंसर। कोई एक्स्ट्रा दिमाग लगाने का जरूरत नहीं था मेरे भाई, बहुत ही छोटी छोटी कंसेप्ट के साथ हम लोग बढ़ चुके हैं। बस कंसेप्ट वीडियो आप जाके देख लेना ना, ये सब कुछ करने का जरूरत नहीं था, कंसेप्ट वीडियो से सब क्लियर हो जाएगा। ये तो एक्सरसाइज है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए बनाइए आराम से। 10 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए क्या बोला कहोगे अच्छा सर ये तो कॉसेक है, तो हाँ भाई कोई दिक्कत नहीं, मैंने कॉसेक का भी फार्मूला पढ़ाया है कि जब कॉसेक इनवर्स माइनस एक्स रहे ना तो ये होता माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स, यही फार्मूला होता है, माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स, यही होता है जी। अब तो करना क्या, डायरेक्ट आंसर बोलो ना, माइनस फार्मूला क्या कहता, minus cosec inverse x रहता तो एक्स मेरे पास है √2। अब मैं बोलूंगा कि कॉसेक में किसका वैल्यू √2 होता है, तो मैं बता दूं कि कॉसेक 45 का वैल्यू √2 होता है, तो 45 को हम लोग रेडियन के रूप में क्या लिखते हैं, पाई बाई 4 लिखते हैं। यानी मेरे अनुसार जो आंसर आएगा माइनस पाई बाई 4 आएगा। डायरेक्ट लिख दो, मैंने बताया तो बस पूछो इससे कि कितना का 45, तो लिखो 45 को पाई बाई 4। ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाना है, बहुत आसान आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ से क्या बोला है, find the value of the following, मतलब कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं उसका क्या करना है, वैल्यू निकालना है। आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन आपका ये रहा, बस वहां क्या था कि अलग अलग क्वेश्चन दिया रहता था और यहाँ एक साथ करके दे दिया दो तीन क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन को एक साथ में बनाना है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत तरीके से बना लेंगे। देखिए सबसे पहले टाइन में किसका वैल्यू 1 होता है, तो मैं जानता हूं कि टाइन 45 का वैल्यू क्या होता है, 1 होता है। तो 45 थोड़े ना लिखेंगे, 45 के बदले लिखेंगे पाई बाई 4। तो अरे बाबा रे बाबा ये माइनस में आ गया, तो गुरुजी माइनस वाला फिर फार्मूला लगाओ ना। तो माइनस वाला फार्मूला क्या होता है, माइनस वाला लिख देता हूं, कॉस इनवर्स, कॉस इनवर्स अगर माइनस रहता है तो हो जाता है pi minus cos inverse x, तो यहाँ आपका हो जाएगा pi minus cos inverse x, x रहता तो एक्स मेरे पास 1/2 1/2 प्लस, कहोगे अच्छा गुरुजी अभी साइन वाला आ गया, तो साइन माइनस एक्स रहता है, साइन माइनस रहता है होता माइनस साइन इनवर्स एक्स, तो हो जाएगा माइनस साइन इनवर्स एक्स की जगह पे 1/2। बहुत सलीके से बन जाएगा, ज्यादा एक्स्ट्रा दिमाग लगाना ही नहीं, तुम बहुत खूबसूरत सा तरीके से बना सकते हो। Pi by 4 plus pi minus cos में देख लो 1 किसका वैल्यू होता है, तो तुम कह सकते हो कि अच्छा जी कॉस में 1/2 देखना है, कॉस 60 का वैल्यू, ये क्या हो गया, अच्छा कॉस 60 का वैल्यू क्या होता है 1/2, तो 60 को हम लोग क्या लिखते हैं पाई बाई 3, बहुत मजे से पढ़ा है, प्लस माइनस माइनस।
साइन में किसका वैल्यू 1/2 होता है, 30 का, और 30 को हम लिखते हैं पाई बाई 6, 30 को हम लिखते हैं पाई बाई 6। अब इसको सॉल्यूशन कर दो ना, पाई बाई 4, 2 3 में से 1 गया तो प्लस बचेगा 2 पाई बाई 3, अरे भाई 3 में से 1 गया 2 pi by 3 minus pi by 6। अब एलसीएम ले लो ना, एलसीएम ले लीजिए, क्या परेशानी है, एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लीजिएगा तब एलसीएम लीजिएगा तो कितना आ जाएगा 12, 3 बार पढ़ेंगे 3 पाई हो गया, प्लस 4 दूना 8 पाई और माइनस 2 पाई, यानी 8 3 11 में से 2 गया, 9 पाई बटा 12। कट करना है तो कट कर लीजिए ना, 3 तिया 9, 4 तिया 12, यानी 3 पाई बाई 4। आपको जैसे आंसर देता है कर लीजिए, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है मेरे अंदाज से। अरे बहुत बेसिक सा सवाल था, सेम क्वेश्चन ये रहा, सेम क्वेश्चन ये रहा, आपको कुछ करना ही नहीं है। कॉस में किसका वैल्यू 1/2 होता, तो कहो गुरुजी कॉस 60 का वैल्यू 1/2। अगर आपको वैल्यू निकालने में भी पता नहीं ना है तो वैल्यू निकालने का भी तरीका मैंने बहुत सलीके से और बहुत अच्छे से बताया है, उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा, उसको भी आप बना लीजिएगा। चलिए तो यहाँ पे क्या हो गया, कॉस में किसका वैल्यू 1/60 को, और 60 को हम लोग क्या लिखते हैं पाई बाई 3 प्लस 2 का 2। साइन में किसका वैल्यू 1/2 होता है, तो मैं बताऊं जी, साइन 30 का वैल्यू 1/2 होता है, और 30 को हम लोग लिखते हैं पाई बाई 6, 3 से कट गया 2 पाई बाई 3। अब थोड़ा ध्यान से देखोगे ना तो पता चलेगा कि पाई बटा 3 और प्लस पाई बटा 3। आप अगर समझदार हो तो एलसीएम ले सकते हो, और बेवकूफ हो तो मैंने बताया कि जब हर सेम रहे ना तो ऊपरे ऊपरे जोड़ दो 2 पाई बाई 3, ये आपका क्या हो गया। इतने छोटी छोटी मजे की बात है ना कि अंधा व्यक्ति भी कह सकता छोड़ दो भाई, प्री नर्सरी वाले बच्चे को बोलो भाई बना लेगा, बच्चा बोलेगा गुरु जी बना लूंगा। इससे आसान तो दुनिया का कोई चीज ही नहीं है। और अगर कुछ दिक्कत होता तो आपका भाई है, पर्सनली मिलिए, ऑफिस का नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैसेज कीजिए, बातें कीजिए कि गुरुजी मेरे साथ ये परेशानी है, आपकी परेशानियों को मैं समझकर उस पर वीडियो लाता रहूंगा कि सर मैं क्या हूँ कि थोड़ा डिस्टर्ब हूँ, किसी महिला मित्र के चक्कर में पड़ गया हूँ, या तो फिर मुझे इससे पढ़ाई नहीं होती है, मेरे पार्टनर गलत हैं, या मैं किसी के बिना रह नहीं सकता हूँ। जो भी परेशानी है मेरे से बताइए, मैं आपको उस पर वीडियो लाकर समझाने का फुल्ली कोशिश करूंगा, आप उसके लिए नहीं फिक्र रहिए। सबसे पहले बात ये रहा, बहुत तरीके की बात है ना, पूछना चाह रहा साइन इनवर्स एक्स बराबर बाई, आपसे पूछा है कि बाई का क्या होगा। जरा ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, इनवर्स है ना, तो साइन इनवर्स एक्स का जो होता है ना माइनस पाई बाई 2 से लेकर क्या तक होता है, पाई बाई 2 तक होता है। बस यही होता है। जो साइन इनवर्स का रेंज होता है ना ब्रदर, वो माइनस पाई बाई 2 से पाई बाई 2 तक होता है। ऐसे सिचुएशन में आप ऐसे समझिए ना, माइनस पाई बाई 2 और साइन इनवर्स को क्या लिखा है उन्होंने, पाई लिखा है, और ये वाला जो आपको हमें आंसर मिलता है वो आपका आंसर हो गया। कौन सा आंसर मिलता है मेरे अंदाज से ये आपका ऑप्शन नंबर बी। मैंने कुछ किया नहीं यहाँ पे, साइन इनवर्स की चर्चा किया है, तो मैंने कंसेप्ट वीडियो में पढ़ा दिया है कि जो साइन इनवर्स का रेंज होगा ना माइनस पाई बाई 2 से लेके पाई बाई 2 तक, ये कंसेप्ट होता है ब्रदर, कंसेप्ट होता है। बस साइन इनवर्स को मैंने बाई चिपका दिया क्योंकि ऑप्शन बाई में था, और ये आपका जो ऑप्शन मिला ये तुम्हारा क्या हो गया, आंसर हो गया। विशेष इसमें कुछ दिमाग ही नहीं लगा था। One of the last question, उम्मीद तो करता हूं कि ऐसा ही बन जाएगा। आखिर तुम मेरे भाई हो भाई, इतना टाइम थोड़ी ना लोगे, इतना टाइम थोड़ी ना लोगे। इसमें बनाने का कोई झंझट है नहीं, लेकिन बना देता हूँ। आपसे डर लगता है कि बाद में ये मत कह देना कि अच्छा गुरुजी लास्ट वाला क्वेश्चन छोड़ दिए, हो सके आपको ना आता हो तो बड़ा बेइज्जती फील होता है। टेन में √3 किसका वैल्यू होता है, तो जानकारी के लिए आपको हम बता दें कि टेन 60 का वैल्यू √3 होता है, और 60 को मैं लिखता हूं पाई बाई 3, डायरेक्ट बना रहा हूं भाई, ध्यान से देखना, पाई बाई 3 माइनस, अब कहोगे अच्छा गुरुजी ये तो एंगल माइनस में ना आ गया, हम बोलेंगे हाँ भाई आ तो गया। बोलो ठीक है भाई गुरुजी मैं बताता हूँ एंगल जब माइनस में आता है तो क्या करते हैं। एंगल जब माइनस में आता है ना तो सेक का नियम है कि सेक जब माइनस में रहेगा ना तो होता pi minus sec inverse x. इतने तरीके से इसको याद करवाया हूं ना कि बच्चा बच्चा कहेगा गुरुजी अब छोड़ दो, याद हो गया, क्यों बार बार एक ही बात को पढ़ा रहे हो। तो क्या हो जाएगा pi minus sec inverse x का वैल्यू एक्स के जगह पे 2 है। अब बना लो pi by 3 minus pi minus sec में किसका वैल्यू 2 होता है, तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं सेक 60 का वैल्यू क्या होता है, 2 होता है, और 60 को हम लोग लिखते हैं पाई बाई 3। अरे नहीं जानते हो तो कंसेप्ट वीडियो में देखो ना, 60 डिग्री को रेडियन में हम लोग क्या लिखते हैं, पाई बाई 3। अब इसको सॉल्यूशन कर दो, अगर ये छोटी सी भी सॉल्यूशन नहीं आती है ना, नहीं आती है ना, तो छोड़ दो फिर जीना। 2 पाई और माइनस एक गया 2 पाई बाई 3, 2 पाई बाई 3। अब इसको बना लो, आंसर आ जाएगा माइनस पाई बाई 3, यही आपका आंसर है। इसके बाद मैं एक काम करना चाहूंगा कि अगर ऐसे क्वेश्चन भी नहीं बनते हैं ऐसे क्वेश्चन भी नहीं बनते हैं और ना आपकी कोई सेटिंग है, तो आप विश्वास मानिए, सेटिंग का मतलब समझते ना, कुछ तो करो ना, आप पैसे कमाते हो ना आपसे मैथ बनती है ना आपकी कोई सेटिंग है। तो आप ये मान लेना कि मैं सिर्फ इस प्लानेट पे सिर्फ जनसंख्या बढ़ाने आया हूँ और कुछ नहीं करने आया हूँ। बेवकूफों वाले काम मत करो, जितना हो सके मैथ बनाने का कोशिश करो, नहीं बनेगा तेरा भाई आपके साथ है, बिल्कुल बना देगा। आज के लिए इतना ही मेरे भाई, आगे की मैं वीडियो में बात करूंगा 2.2 का, 2.1 मैंने पढ़ा दिया, आगे 2.2 का। इसी प्रकार मैं वीडियो लाता रहता हूँ, crash course, main course, advance course, जो भी होगा सब कोर्स आता रहेगा, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट। बस मेरी इच्छा है कि मैं जितने लोगों की जरूरत हो मैं इनको फ्री ऑफ कॉस्ट शिक्षा दे सकूँ। Love you for all of my brothers and sister. अपने दोस्तों को भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, भाई पढ़ लो, फायदे हो जाएंगे। ठीक है, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। जय हिंद।